इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको बता दें, खबर राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा से जुड़ी हुई, जो इस वक्त मणिपुर के इंफाल में है।
और आज भारत जोड़ो न्याय यात्रा का दूसरा दिन है। यात्रा अपने तय समय पर सुबह आठ बजे शुरू हो चुकी है। मणिपुर के थौबल से शुरू हुई राहुल गांधी की यात्रा आज शाम साढ़े चार बजे नागालैंड में प्रवेश करेगी।
राहुल गांधी की यात्रा दो दिनों तक अलग अलग इलाकों से गुजरेगी। इस दौरान यात्रा पांच जिलों से होकर जाएगी। नागालैंड में राहुल की यात्रा दो सौ सत्तावन किलोमीटर को कवर करेगी। वहीं रविवार को मणिपुर के थौबल वार मेमोरियल से न्याय यात्रा शुरू हुई थी। फुटबॉल मैदान है यहाँ पर जहां यात्रा शुरू हुई थी। यात्रा के 35 किलोमीटर के सफर के दौरान राहुल गांधी ने पैदल और बस में यात्रा की। वॉर मेमोरियल से शुरू होकर फुटबॉल ग्राउंड में यह यात्रा खत्म हुई।
और यात्रा के दौरान राहुल गांधी जगह जगह लोगों से मुलाकात करते रहे। आज राहुल गांधी का मणिपुर नागालैंड बॉर्डर के पास खुजामा गांव में यात्रा का रात्रि विश्राम होगा, जिसके बाद राहुल गांधी नागालैंड में प्रवेश करेंगे। फिर नागालैंड से होते हुए आगे वो अरुणाचल, उसके बाद असम होते हुए वो मैदानी इलाकों तक पहुंचेंगे।
हमारी सहयोगी विजय लक्ष्मी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, सीधे उनका रुख करते हैं। विजय लक्ष्मी, आज नागालैंड यात्रा प्रवेश करेगी और दो दिन तक यहां यात्रा में राहुल गांधी अलग अलग इलाकों में घूमेंगे, लेकिन आज का पूरा कार्यक्रम कैसा रहेगा वो बताइए। लेकिन इससे पहले बीते कल की बात करें तो राहुल गांधी ने कोई मौका नहीं छोड़ा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधने का। हमने उनकी बातों में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो की गई थी कांग्रेस के नेताओं की तरफ से, उसमें सुना।
आ, बिल्कुल देखिए, आज यात्रा का दूसरा दिन है और अभी यात्रा जो है वो आ, मणिपुर के सेकमाई डिस्ट्रिक्ट से आगे होते हुए जा रही है और फिर कोंगपोकपी इलाके में पहुंचेगी। वहां पर टी ब्रेक होगा और फिर उसके बाद यात्रा रिज्यूम होगी। अभी देखिए गाड़ी में आपको पीछे बस में, क्योंकि ये जो संवेदनशील इलाके हैं इनमें हर जगह राहुल गांधी बस में ही यात्रा करेंगे। भारत जोड़ो यात्रा जो थी उसमें पैदल चलने का कार्यक्रम ज्यादा होता था, लेकिन ये यात्रा संवेदनशील इलाकों से खासतौर पर बस में ही की जाएगी। राहुल गांधी सफेद टी शर्ट में अपने चिर परिचित अंदाज में बैठे हुए नजर आ रहे हैं। कल भी जब आ, काफी लोग उनसे मिलते हुए रास्ते में हमें आ, दिख रहे थे और आज यात्रा जो है नागपुर पहुंचेगी और अगले 11 दिनों तक पूर्वोत्तर के राज्यों में ही यात्रा रहने वाली है। कल का दिन पूरा नागालैंड में रहेगा, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश और फिर असम यात्रा पहुंचेगी और उसके बाद पश्चिम बंगाल और बिहार और आगे के उत्तर भारत के राज्यों में आगे जाएगी। देवेंद्र यादव है हमारे साथ, छत्तीसगढ़ से एमएलए हैं कांग्रेस पार्टी की। देवेंद्र जी, क्या उम्मीद इस यात्रा से कांग्रेस पार्टी कर रही है?
देखिए, ऐसा है कि देश के अंदर जो बेरोजगारी बढ़ी है लगातार, और भारतीय जनता पार्टी ने पिछले दस वर्षों से लोगों को केवल और केवल गुमराह किया है। जो मुख्य मुद्दे हैं उन मुख्य मुद्दों को छोड़कर पार्टी, भारतीय जनता पार्टी केवल और केवल लोगों को धर्म, आपस में लड़ाना, ये सारा काम कर रही है।
जी
इसके खिलाफ हम लोग हैं। बेरोजगारी दर लगातार बढ़ रही है और युवाओं को।
देखिए, ये कांग्रेस की न्याय यात्रा में लगातार आप देख पाएंगे किस तरह से प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी को निशाना बनाया जाएगा। लेकिन बहरहाल अभी आगे जब न्याय यात्रा पश्चिम बंगाल में दाखिल होगी तब ये एक बड़ा टेस्ट होगा इंडिया अलायंस के लिए भी, और जिसको लेकर कांग्रेस ज्यादा मुखर है।